तेखे एक दिमाग के दिवाली अपपन हम उसको कहते हैं जब ये चार बार बहुजन समाज पार्टी की सत्ता में मंत्री थे तब इनको ना तो महिलाओं का अपमान समझ में आया ना पीछड़ों दलितों का अपमान समझ में आया जब बहुजन समाजपार्टी की सत्ता जाते इन्होंने देखा तो फिर रामम सरणम गच्छा में राम की सरण में चले गए तब उसी राम चरित मानस माला फूल चढ़ाए राम राम जपना पिछड़ों का माल लूटना यह न कि यह पांच साल माला चढ़ा के बेटी को सांसद बना लिया खुद मंतरी बन गए तो पांच साल लगातार इनको कोई अपमान नजर नहीं आया फिर इन्होंने देखा कि हो सकता है सत्ता करवट ले फिर ये सत्ता के लोलुपत लोग फिर बदल दिया सत्ता सत्ता नहीं बनी दस साही महिना कोई नहीं जाना तो फिर इन्होंने सोचा कि कुछ ऐसा बयान दे लेकिन मुझे तो वास्चार है इनके बयान पर की पढ़े लिखे लोग है बाबा साब डक्टर अमबीटकर जी ने संबिधान के पूरे संबिधान में कहीं एक सब्द भी सुद्र नहीं लिखाया है चार जाती बनाई है सामाने वर्ग, पिछड़ा अतिदली, तनुसची जन जाती चार वर्ण है और ये संबिधान की सपत लिए है अभी अभी MLC बने जब तो संबिधान की सपत लिए कि संबिधान के दाइरे में रखे हम काम करेंगे तो संबिधान तो इस बात की इजाज़त नहीं देता कि किसी धर मजब के खिलाप आप बोले या कोई उसे अलग हट करके कोई टिपड़ी करे इसका मतलब कि आप संबिधान को नहीं मानते हो और संबिधान के बदवलोत आज MLC बने हो और सपत लिए हो तो ये सत्ता के लोलुकत लोग हैं ये जो लड़ाई है जो देश में हालात है बेरोजगारी दिनों दिन बढ़ रही है बेरोजगारी पे बोलने की बेरोजगारी से लड़ने के लिए बेरोजगारी कैसे कम हो इसके लिए इनके पास चिंतन नहीं है देश में महंगाई कैसे कम हो एक समान अनिवार और फिरी सिक्षा देश, समाज, प्रदेश तभी तरक्की करेगा जब वहां सिक्षा हो तो सिक्षा के सवाल पे जब ये सत्ता में लोग रहते हैं तो कानून बनाने की बात याद नहीं आती है आज लाखो करोड रुपया अमीर जब बैंक से अर्बियाई से लोन ले रहा है नहीं दे पा रहा तो उसके करजे माप हो जाते हैं इनके करजे माप किये जाए ये हम तो समाजवाद की परिभासा पढ़े हैं रामनुह लोग जी ने कहा है कि समाजवाद लाना है तो आपने नाम के आगे पिछे जाती हटा है दो यह नहीं समाजवाद है और अखिले जी क्या है अखिले सिंग है आदा चट्री है आदा इतना दुनों हैं अब ये मोहन भागवाजी के बयान को पूरा हमने अध्यान अभी नहीं किया है अभी तो हम मौ में महला मारैली को लेकर के हम वहां प्यास्चत थे वहां से निकले हैं रात को आये हैं सुबह उठे हैं आओ के बाग के दर अब उनके बयान को पढ़ लें कि क्या बयाने तब अब ये हम तो पैदे नहीं थे कैसे बता दे कि कौन भाटा कौन नहीं बाटा अब जो इतिहास है उसको जब पढ़ा जाए ता मालूम हो नहीं देखे मोहन भागवाजी के बयान पर आप जैसे मोहन भागवाजी ये बात कह रहे हैं कल तक मोहन भागवाजी हिंदू राष्ट की बात करते थे मोहन भागवाजी का बयान अभी हमने देखा कि मुसल्मान भी भारत का अभी नहांग है अब उसके प्रति उनका रूख नरम हो गया फिर उन्होंने बयान दिया कि हम सब को मिलके रहना चाहिए ये बात तो बात 100% सही है लिकिन अभी जो उन्होंने बयान दिया है आप उनके हिसाब से अगर वो कह रहे हैं तो भाई पूरी सरकार उन्हीं की सारे पर चल लई है तो वो ज़्यादा हम से जानते हैं नहीं देखे हम तो आप लोगों के साथ 20 साल से बात कह रहे हैं कि जातिवार जनगरना हो तो ये जब सत्ता में लोग रहते हैं तो क्यों नहीं कराते हैं सत्ता से बाहर होते हैं तब ही बात याद आती है आप अगर साइद याद होगा कि समाजवादी पार्टी की सरकार में ही प्रमोसन में आरक्षन खतम हुआ था कि प्रमोसन में आरक्षन खतम mins कि इस ने किया समाच wonders पाए 4 सितंबर 2013 को राखज हम धेस दिया कि 12 जातिय olmas 27 पर शिर्ट पर राव लरे रही है तो भाव ले रही है तो सेस्जातियों को उत्तर पर्दे सरकार बाँट के दे उसमें मुख्यमंत्री कौन था अकले सियादव जी थे इन्हों ने वह भी काम नहीं किया 14 सितंबर 2013 को हाई कोट ने भी एक आदेश दिया कि जो पढ़ाई सिक्षा का उत्तर पदेश में दो तरह की सिक्षा है यह जब सत्ता में लोग रहते हैं जब पावर होता है करने कराने का तब तो इनको याद नहीं आता है और सत्ता से बाहर आने पर सारी चीज़ें याद आता है